आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
What do you understand by biosphere reserve? पूछा गया कि biosphere reserve के नाम से हमें क्या चीज़ पता है। तो बेसिकली biosphere reserve जो होते हैं ये लार्ज एरियाज होते हैं और ये लार्ज एरिया जो होते हैं ये पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड लैंड हिसाब से बना हुआ रहता है। और ये प्रोटेक्टेड किसके लिए रहता है? तो ये कंजर्वेशन के लिए प्रोटेक्टेड रहता है, ताकि यहाँ पे कंजर्वेशन किया जाए किन किन चीज़ का, तो हम कह सकते हैं कि वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन किया जाए, जो पर्टिकुलर फौना और फ्लोरा पाए जाते हैं उनको भी प्रोटेक्टेड रखा जा सके, और साथ में जो यहाँ पे ट्राइबल लाइफ्स होते हैं उनको भी यहाँ पे नौकरी दिया जाता है या फिर जॉब्स प्रोवाइड किया जाता है ताकि वो भी टेक केयर कर सके जो यहाँ पे वाइल्ड animals पाए जाते हैं। और बेसिकली biosphere reserve जो है वो तीन जोन्स में पाए जाते हैं, या फिर पहला जो जोन होता है एकदम इंटीरियर में, उस जोन को बोला जाता है बफ, कोर जोन। और कोर जोन जो होता है यहाँ पे पर्टिकुलरली सिर्फ वाइल्ड animals ही पाए जाते हैं और वहीं पे उनका हैबिटेट होता है। उसके बाद जो रीजन होता है उसको बोला जाता है बफर रीजन। और बफर रीजन में क्या होता है कि यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा जो, अम, बाकी ऑर्गेनिजम्स या फिर ट्राइबल्स हैं वो भी यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि छोटे-छोटे खेतों में फार्मिंग वगैरह कर सकते हैं। और लास्ट जो यहाँ पे एरिया होता है उसको ट्रांजिशन एरिया के नाम से जाना जाता है। और ट्रांजिशन एरिया इसी वजह से कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे प्रॉपरली ट्राइबल्स जो हैं वो लिव करते हैं और ऐसे ट्राइबल्स जो कि प्रोटेक्ट करते हैं हमारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को या फिर जो यहाँ पे biosphere reserve है, और वाइल्ड animals को प्रोटेक्ट करना ही इनका काम होता है। और अगर देखा जाए तो इंडिया में 18 टोटल biosphere reserves होते हैं, जिनमें एग्जांपल्स अगर देखा जाए तो बांडीपुर जो है ये one of the biosphere reserve है। वहीं पे तमिलनाडु में भी अगर देखा जाए तो तमिलनाडु में भी ऐसा एक biosphere reserve है जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है और इसको सिरी नावी या फिर सीरी वानी हिल्स के नाम से जाना जाता है। तो यही हो जाता है करेक्ट आंसर और इसी को हम लोग यहाँ पे नोट डाउन कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।